नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में जिस स्टॉक के बारे में हम बात करने वाले हैं उसका नाम है Indian Oil Corporation Limited, जिसको हम IOC के नाम से जानते हैं। ये स्टॉक 163 के प्राइस पे ट्रेड कर रहा है। मार्केट में आज इसने 3.50% का डाउन मूव दिया था। मार्केट कैप हो गया two lakh twenty nine thousand eight hundred twenty three crore की। प्रमोटर होल्डिंग 51.50% है। बुक वैल्यू 130 है। डिविडेंड यील्ड काफ़ी स्ट्रॉन्ग है 7.24% एंड फेस वैल्यू 10 है। अभी के लिए स्टॉक 50 डीएमए के नीचे 200 डीएमए से ऊपर ट्रेड कर रहा है। पी रेशियो जो है इसकी मीडियम से छोटी सी ऊपर है फाइव इयर्स के टाइम स्पेन पे, तो आई थिंक ये काफ़ी अच्छी स्टेज पे है। Gross profit margin dive down किया था, सेल्स भी क्वार्टर ऑन क्वार्टर डिक्रीज हुई थी। अभी के लिए आगे हम इसके चार्ट पे। चार्ट पे देखिए आज बहुत सारे स्टॉक्स ने, ये मैं थर्ड वीडियो बना रही हूँ एंड थर्ड वीडियो में तीनों स्टॉक्स ने अपनी सपोर्ट वन को आज ब्रीच किया है। तो 90% स्टॉक्स में आज डाउन मूव तो हमें देखने को मिला ही है एंड बहुत सारे स्टॉक्स हैं जिन्होंने अपने सपोर्ट्स को ब्रीच किया है। तो अभी के लिए काफ़ी स्ट्रॉन्ग डाउन मूव मिला है 3.50% का। स्टार्टिंग में ये ग्रीन में था एंड काफ़ी अच्छे मूव की उम्मीद भी थी, क्लोजिंग इसकी ऊपर रही थी, बट फिर नीचे आ गया ये एंड निफ्टी भी नीचे आ गई, मार्केट भी पहले ग्रीन में थी फिर नीचे आ गया। तो अभी के लिए जो इसके टारगेट है उनको हम थोड़ा सा स्ट्रेच करके ही लेके जा रहे हैं एंड 16% के मूव की उम्मीद कर रहे हैं हम इस मंथ के एंड तक। ट्रेडिंग व्यू की यहाँ पे टेक्निकल एनालिसिस जो है वो स्ट्रॉन्ग सेल की है, बट मैं ये ज़रूर बोलूँगी स्टॉप लॉस ज़रूर साथ में लेके चलें। बट इस रेंज को अगर गौर से देखें तो पहले भी कई बार इस रेंज पे आया है एंड वापसी ली है इसने, कई बार तो बहुत ज़्यादा नीचे भी गया है और उसके बाद इमीडिएटली इसने वापसी ली है। तो मैं ये ज़रूर बोलूँगी कि स्टॉप लॉस जो है अपना उस अपने एपेटाइट के अकॉर्डिंग ले। एंड अभी के लिए मुझे लगता है कि ये जो सपोर्ट है, ये सपोर्ट वन को तो ब्रीच कर चुका है, ये सपोर्ट भी इसका स्ट्रॉन्ग है जो कि है 160.66 का, तो 161 या 160 का लेके चलेंगे। एंड उसके बाद सपोर्ट टू है इसका 153.64 पे, तो उसको भी ध्यान में रख के चलिएगा थोड़ा सा। स्टॉप लॉस हर किसी का अपने एपेटाइट के अकॉर्डिंग होता है, कोई किसी का अपॉर्चुनिटी स्टॉप लॉस होता है, किसी का स्टॉप लॉस एक्चुअल में हिट करता है, किसी को पेमेंट्स देनी होती हैं कई बार, तो स्टॉप लॉस अपने अपने तरीके के, इसलिए हमेशा बोलते हैं कि अपने एपेटाइट के accordingly stop loss. R S I thirty seven point zero seven पे है एंड आर एस आई ऑलमोस्ट उस पॉइंट के आसपास है जहाँ से रिवर्सल लेती है। पहले भी काफ़ी बार आर एस आई ने इसी पॉइंट से रिवर्सल लिया है। तो मैं ये ज़रूर बोलूँगी कि मुझे स्ट्रॉन्ग सेल तो नहीं लग रहा है यहाँ पे, इनफैक्ट मुझे लॉन्ग टर्म के अकोमुलेट करने के लिए ज़रूर लग रहा है। ये काफ़ी मुझे लगता है कि मार्केट में ये जो डाउन मूव आया है मार्केट में, थोड़ी सी गिरावट दिखी है, मुझे लगता है ये लॉन्ग टर्म के लिए अकोमुलेट करने का बहुत अच्छा मौका है। शॉर्ट टर्म के लिए भी है बट थोड़ा सा रिस्क फैक्टर रहता है शॉर्ट टर्म में, तो इसलिए मैं लॉन्ग टर्म का ज़्यादा लेके चलूँगी यहाँ पे। एंड रेंज में तो ऑफकोर्स ये पहले से ही घूम रहा है, तो एक बार देख लेते हैं हम रेंज का भी। आई थिंक सो ये रेंज में है, सो ओके।
यस, तो रेंज में तो ये ऑलरेडी पहले से ही घूम रहा है, तो अभी के लिए रेंज से भी ये नीचे नहीं गया है, तो मुझे लगता है कि अभी रेंज भी ग्रीन में है, तो अभी अभी के लिए हमारे पास इसके रिवर्सल का पूरा पूरा मौका है। एंड अभी के लिए चलते हैं इसके वीकली चार्ट पे। R S I fifty sorry forty seven point three nine पे है, ये भी उस पॉइंट पे है जहाँ से इसको रिवर्सल काइंड थोड़ा सा नीचे है इसका सपोर्ट वैसे, बट येस अगर यहाँ के सपोर्ट और बाकी सारी चीज़ें देखें तो यहाँ पे सपोर्ट भी ऑफ कोर्स इसको है। अभी के लिए एक ही दिन हुआ है एंड यहाँ पे भी ये रेंज बिल्कुल बनाता हुआ दिखाई दे रहा है, बट ब्लू रेंज है जो कि न्यूट्रल होती है, तो रेंज ज़रूर यहाँ पे बनाता हुआ दिखाई दे रहा है। एक ही दिन हुआ है तो इसका कोई कैंडल स्टिक पैटर्न को इतना रीड नहीं कर सकते, बट येस ये ज़रूर है कि स्टॉक्स स्टॉक जो है वो सेलर्स के हाथ में। एक बार बीएसई पे चलते हैं। प्राइस बैंड इसका नो बैंड है एंड आज एक न्यूज़ आई है, न्यूज़ है इसकी क्रेडिट रेटिंग की। तो यहाँ पे क्रेडिट रेटिंग जो है इसकी स्टेबल रही है, अमाउंट भी यहाँ पे दिया है fifty seven point seven fifty seven thousand seven hundred fifty crore का है and long term and short term दोनों का है। ये क्रेडिट रेटिंग जो है इसकी स्टेबल है, तो ये एक अच्छी बात है क्योंकि देखिए किसी चीज़ को मेंटेन करना भी बहुत बड़ी बात होती है, तो क्रेडिट रेटिंग को ये स्टेबल करके चल रहा है, मेंटेन किया हुआ है, ये भी बहुत बड़ी बात है। तो मुझे लगता है ये भी गुड न्यूज़ ही है। डिलीवरी परसेंटेज की बात करें तो 53.62 परसेंट गया है। वॉल्यूम कल फ्राइडे को जो आया था 25.22 मिलियन का था, आज 19.79 मिलियन का है, बट डिलीवरी परसेंटेज हमारा काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। देखिए इतना हमें डाउन मूव तो काफ़ी स्ट्रॉन्ग मिला, बट वॉल्यूम को देखें तो वॉल्यूम हमें कुछ खास नहीं आया है और डिलीवरी परसेंटेज भी काफ़ी स्ट्रॉन्ग है। तो मैं यहाँ पे अगेन बोलूँगी कि स्ट्रॉन्ग सेल वाला जो ट्रेडिंग व्यू की टेक्निकल एनालिसिस है मैं उससे सहमत नहीं हूँ। हो सकता है आप मेरी बात से सहमत नहीं हो एंड विच इज़ फाइन, हर किसी का अपना अपना नज़रिया होता है, बट यहाँ पे मुझे लगता है कि ये रिवर्सल का हो सकता है कल भी करेक्शन रहे मार्केट में थोड़ा सा और नीचे जाए, बट ये ज़रूर है कि यहाँ से वापसी ये बहुत स्ट्रॉन्ग तरीके से लेगा, तो उस चीज़ को ध्यान में रख के चले, स्टॉप लॉस अपने एपेटाइट के अकॉर्डिंग लें एंड रेस्ट ये टारगेट मंथ के एंड के हैं, तो लेट्स सी हम इनको अचीव कर पाते हैं कि नहीं कर पाते हैं। रेस्ट ये मेरी एनालिसिस है, बाई सेल होल्ड की कोई रिकमेंडेशन नहीं है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए शुक्रिया एंड हैप्पी इन्वेस्टिंग।